हलो दोस्तो मैं आशिस आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल डेम्टुजीनियस में दोस्तो पहले तो मैं आपको दिन्देवाद देना चाहूंगा कि आपने मेरे पिछले वीडियो को इतना पसंद किया और कमेंट्स भी किये और मुझे सवाल भी पूछे तो चलिए आज मैं उन सवालों के जवाब दूगा और आपको और नए सॉलुशन्स बताऊंगा कि आप और क्या इसमें कर सकते हैं दोस्तो जो सबसे ज्यादा कमेंट्स में मेरे वीवर्स से पुछा गया है कि प्लेश्टोर वर्क नहीं कर रहा है जैसे प्लेश्टोर को खुलने पर करिक्टम सारी चिजा आ जाती है तो उनका कहना है कि सर्फर फेलियर बता रहा है तो यह क्यों बता रहा है यह में बताता हूं आपको आपको जो एप जो एपिके है इसमें Google Services framework यहां पे दिख रहा है यह install नहीं हुआ है या फिर यह आपने सही तरीके से नहीं रखा है इस वज़े से कुछ problems आती है तो देखें मैं आपको यह करके बताता हूं कि क्या है खौकर बताता है नेद देखें मैं यह रखा ता हमने यह देखिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ डिलीट करने के बाद में प्लेश्टोर का डेटा क्लियर कर दूँगा एप मैंनेजर में जाके और अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरे इसमे क्या बताता हूँ यह देखिए मेरे इसमे भी आप कितना भी कर लो यही बताएगा तो दोस्तों यही प्रोबलम आती है तो आपको क्या करना है आपको सिंप्ली यूसी मेनी खुलना है और फिर उसके बाद में आपको आपके यूसी ब्राउजर में जाए यूसी डाउनलोड में जाके गूगल सर्विसस ट्रेम गज़को कोपी करके बेख जाए बेख जाए बेख जाए बेख जाए और सिस्टम फोल्डर में जाके प्राइवेटेस में पेस्ट कर दें उसके बाद में यहां से आप आप एक मेनेजर में जाके प्राइवेटेस ट्रेयर कर दें क्लियर करने से बाद में आप होम पे आ जाए पिर आप जैसे प्लेश्टों खोलके देखें इस देखिए एक्सप्ट का आगया है आप एक्सप्ट कर लीजिए और आप कुछ भी इंजॉय कर सकते है इसमें कुछ भी इंस्टॉल कर सकते हैं जैसे तुम्हें यह स्टॉल कर रहा हूँ यह देखिये डाउनलोडिंग शुरू हो गई है कट कर देता हूँ उसको फिर दूसरी प्रावलम की डाउनलोड नहीं हो रहा है प्लेइ स्टोर से तो आपने जो डाउनलोड प्रवाइडर यू आई है जो हमने एप के फोल्डर में रखी थी वह आपने सही डंग से नहीं रखी है तो उसे आप रखे थी clear data करके फिल से कर सकते हैं तो हो जाए ओर एक सवाल आता है कि जो एप मैंने इस्टॉल कर ली है वह अन इस्टॉल नहीं हो रही है तो दोस्तो उसके लिए आपको एक डाउनलोड करना पड़ेगा जिसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दोगा तो आप आसाइने से डाउनलोड कर सकते हैं इसका नाम है package installer apk इसको भी आपको private app के फोल्डर में रखना है तो इसको copy कर लिजिए और copy करने के बाद में बेख जाए एस में जाए ACL में जाए data में जाए android में जाए और इसके बाद में system में जाके private app के फोल्डर में पेस्ट कर दें बस पेस्ट करने के बाद में आप आप और हो में पर आजाए और आपको जो भी एप अनिस्टाल करनी है आप असाली से अनिस्टाल कर सकते हैं यह देखिए ओके करके अनिस्टॉल हो जाएगा दोस्तों और अनिस्टॉल करने के तरीके हैं इसमें आप एप मेनेजर में जाके भी अनिस्टॉल कर सकते हैं और आप प्ले स्टोर में जाके माइ एप्स एन गेम्स में जाकर भी यहां से अनिस्टॉल कर सकते हैं यह देखिए यहां पर अपडेट का रहा है यह देखिए अनिस्टॉल का उप्शन आ रहा है आप अनिस्टॉल यहां से डारेक्ट भी कर सकते हैं और आप इसको और भी कस्तमाइज कर सकते हैं जो मैं अगले वीडियो में बताऊँगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में थैंस पर वाचिंग और दो सब्सक्राइब तो माय चैनल डेम्टो जीनियस थैंक यू वेरी मच पर वाचिंग